जय श्री राम जय बागिश्वरधाम जब भी समय मिले ये दो चौपाईयां जप लें और तुरंट देखें चमतकार नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चनल में और इस नए वीडियो में हम आपके लिए नए नए वीडियो लेकर आते हैं आपके लिए नए उपार लग कर आते हैं जो आपकी कई परेशानियों से आपको बचाता है आज के उपाय में यह चमतकारी उपाय है आप बस दो चवपाईयों को जप लें और आपकी तुरंट सभी समस्याएं चमतकार के रूप में समाधान हो जाएंगी हम वो दो चवपाईयां आपको बताएंगे यदि आप किसी कश्ट में हैं आप किसी दर्द में हैं या फिर आप किसी परिशानी में हैं जैसे की पारिवारिक परिशानी व्यवसाय संबंधी नौकरी संबंधी पित्र दोश कुंडली दोश किसी भी तरह की परिशानी में आप पासे हैं या फिर आप धार्मी कारे कर रहे हैं बहुत पूझापाट कर रहे हैं आपको उसका फल नहीं मिल पा रहा है आप हमेशा इस बात की शिकायत हमेशा आपको बनी रहती है कि भगवान अपनी कृपाद रिष्टी आपर नहीं बना रहे हैं तो आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, बस हम आपको दो चौपाईयों के बारे में बता देंगे, आप बस उनका जाप करना है आपको, और निश्चित रूप से सुखत वो चमतकारी परिणाम आपको कुछ ही समय में देखने को मिलने लगेंगे. हम जो दो चौपाईयां आपको बताने जा रहे हैं वो बेहत खास हैं, वो किसी महामंत्र से कम नहीं, महामंत्र मानकर ही जो लोग सदियों से इस चौपाई का लाव उठा दे आ रहे हैं और मनो वान्शित परिणाम प्राप्त कर रहे हैं, इस वीडियो को देखने के बाद साथ ही जो अगर प्रभू की कृपा आपको पानी है तो इसी मंत्र की वज़ा से आपको प्रभू की कृपा प्राप्त हो जाएगी, सुख समपत्ती, सम्रिध्धी आपके द्वार खड़ी होगी, आप पर प्रभू की कृपा और आशिरवात हमेशा के लिए बना रहेगा, आपके समस्त विपत्तियों से आपको छुटकारा मिलेगा, पहली चौपाई है, ध्यान से सुने, नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा, ध्यान से सुनेगा दोस्तों, नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा, इस चौपाई को निरंतर दुख, कश्ट और परेशानियां और रोग से आपको छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों दूसरी चौपाई ध्यान से सुनिएगा। परम भक्त हनुमान का जाब करने से भगवान खुश होते हैं। उनकी कृपा जो है आपको आसानी से प्राप्थ हो जाती है और पूरी तरह से प्राप्थ होती है। और उनकी प्रसन्नता, उनकी स्तकारात्मक उर्जा आपके शरीर में प्रवेश करती है। और आपका मन प्रफुलित हो जाता है और आनन्दित हो जाता है। और आपके सारे जो ग्रह दोश हैं, रोग हैं उनसे आपको दूर कर देता है। आप इसलिए इस चौपाई को नियमित रूप से पाट कीजिए, आपके सारे विपत्ति को हनुमान जी हर लेंगे। इसलिए इन दोनों चौपाईयों को नियमित रूप से आपको जाप करना है। और दिन में या फिर शाम में किसी भी समय, आप चाहें तो दोपाहर में, रात में, जब भी आपको एकांत में समय मिले, आप ध्यान लगा कर इन दोनों चौपाईयों का पाट करें। और आप देखेंगे कि कैसे आपके जीवन से कष्ट दूर होते हैं। आपको अच्छे से बैठ कर आसन लगा कर बैठना है, फिर ध्यान लगाते हुए इन दोनों चौपाईयों को आपको जाप करना है, निरंतर जाप करना है। करने में लगाएंगे उतना ही अच्छा होगा। और आपकी सभी विपर्ति वपरिशानी आपसे दूर होगी। भगवान हनुमान जी की कृपाद रिष्टी आप पर बनी रहेगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करेएं। और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में जै श्री राम, जै वागेश्वर धाम, त्या राम, राधिय।